यह वीडियो स्वामी विवेकानंद और उनके गुरु Ramkrishna परमहंस जी के बारे में है। स्वामी विवेकानंद के बारे में यह प्रसंग आप भी जानते होंगे कि उन्होंने एक दिन लाइब्रेरी से इतनी मोटी इंसाइक्लोपीडिया मंगवाया और शाम तक पढ़ के लौटा दिया। लाइब्रेरी ने पूछा कि आपने सब पढ़ लिया? हजार पेज से ज़्यादा है। उन्होंने कहा हाँ पढ़ लिया, आप किसी भी पेज को उठा के पूछ लीजिए। एट रैंडम लाइब्रेरियन ने एक पेज खोला और एक सवाल किया, स्वामी विवेकानंद ने करेक्ट जवाब दिया। वो हैरान। तो स्वामी विवेकानंद के बारे में कई सत्य घटनाएं हैं। मैं जो सत्य घटना बताने जा रहा हूं वो ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी में है, लेकिन उनके गुरु Ramkrishna परमहंस के बारे में जो घटना मैं बताने जा रहा हूं वह ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी में नहीं है, अन्य प्रामाणिक पुस्तकों में है। तो आइए जानते हैं इन दोनों संतों की वो सत्य घटनाएं जो हमारी नई पीढ़ी को ही नहीं सारी पीढ़ियों को इंस्पायर करती हैं। नमस्कार, मैं हूं Vinay Bihari Singh, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आइए चलते हैं और जानते हैं। सबसे पहले स्वामी विवेकानंद से के जीवन से जुड़ी एक बहुत ही दिलचस्प घटना कि कैसे वे त्रिकालदर्शी थे, भविष्य की चीज़ों को देख लेते थे, जान लेते थे। यह प्रसंग परमहंस योगानंद जी की लिखी पुस्तक ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी में है। मैं इस पुस्तक के हिंदी अनुवाद योगी कथामृत से उद्धृत कर रहा हूं। तो जब परमहंस योगानंद सन 1936 में भारत से अमेरिका लौटे तो वहाँ उन्होंने अपने शिष्यों को उपहार दिए। यह प्रसंग वहीं से शुरू होता है। तो उपहार बांटते बांटते एक और अन्य शिष्य जो सन 1925 से माउंट वाशिंगटन केंद्र की स्थापना से लेकर लगातार रहे, उनको बुलाया और उनको एक चांदी का गिलास उपहार के रूप में दिया। चांदी का गिलास भावावेग को रोकते हुए वे पानी पीने के उस गिलास को एकटक देख रहे थे। वे कुछ दूरी पर जाकर ऐसे बैठ गए मानो उन्हें कोई सुध-बुध ही न रही हो। इस घटना के कुछ दिन बाद श्री डिकिंसन और मैं बातचीत कर रहे थे, मैं यानी परमहंस योगानंद।
उन्होंने कहा, गुरुदेव, चांदी के गिलास के लिए मेरा हार्दिक धन्यवाद कृपया स्वीकार कीजिए। क्रिसमस की उस रात मुझे आपको धन्यवाद देने के लिए शब्द नहीं मिल रहे थे। मैं वह गिलास खास तुम्हारे लिए ही लाया था। ई ई डिकिंसन। तैंतालीस वर्षों से मैं उस चांदी के गिलास की प्रतीक्षा करता आ रहा हूँ। यह कहानी लंबी है जो अब तक मैंने अपने हृदय में ही छिपा कर रखी थी। डिकिंसन ने कहा, मैं पानी में डूब कर मर रहा था। घटना नेब्रास्का राज्य में एक छोटे से शहर की है। ये अमेरिका की घटना है। डिकिंसन ने कहा, मेरे बड़े भाई ने एक दिन खेल खेल में मुझे पंद्रह फुट गहरे तालाब में ढकेल दिया। तब मैं केवल पाँच वर्ष का था। जब मैं दूसरी बार पानी के नीचे डूबने लगा, तभी सारे अंतरिक्ष को प्रकाशमान करता हुआ एक बहुरंगी दीप्तिमान प्रकाश प्रकट हुआ। उस प्रकाश के बीच में एक पुरुष की आकृति थी। उस पुरुष की आँखें अत्यंत शांत थी और उसके चेहरे पर अभय दान करने वाली मुस्कान थी। जब तीसरी बार फिर मेरा शरीर पानी के नीचे जाने लगा तो मेरे भाई के एक साथी ने पास में खड़े एक लंबे पतले पेड़ को नीचे झुका दिया, जिससे मेरी उंगलियाँ उस पेड़ को पकड़ सकीं। तब उन लड़कों ने मुझे किनारे पर खींच लिया और मेरा प्रथमोपचार किया। इस घटना के बारह वर्ष बाद जब मैं सत्रह वर्ष का युवक हो गया था, तब एक दिन अपनी माँ के साथ शिकागो गया। वह अठारह सौ तिरासी का सितंबर का महीना था। विश्व विख्यात विश्व धर्म संसद का अधिवेशन चल रहा था। माँ और मैं एक मुख्य सड़क पर पैदल जा रहे थे कि पुनः उसी प्रकार का दीप्तिमान प्रकाश मेरी आँखों के सामने आगे कौंध गया। हमसे कुछ ही कदम की दूरी पर वही पुरुष मुझे आराम से टहलता दिखाई पड़ा, जिसका मुझे वर्षों पहले डूबते समय दर्शन हुआ था। वह पुरुष एक विशाल सभागृह के पास जाकर उसके दरवाजे में से अंदर घुसकर अदृश्य हो गया। मैं चीख पड़ा, माँ, यह वही आदमी था जो मेरे डूबते समय प्रकट हुआ था। माँ और मैं तुरंत सभागृह में जा पहुँचे। वह पुरुष व्याख्यान मंच पर बैठा हुआ था। थोड़ी देर में हमें पता चल गया कि वह पुरुष भारत के स्वामी विवेकानंद थे। उन्होंने आत्मा को झंझोड़ देने वाला व्याख्यान दिया। उनका व्याख्यान समाप्त होने के बाद मैं उनसे मिलने आगे गया। मुझे देखते ही वे इस प्रकार मुस्कराए, मानो हम पुराने परिचित हों।
पुराने मित्र हों। मैं इतना छोटा था कि अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की अक्ल मुझमें अभी नहीं आई थी, परंतु मन ही मन मैं आशा कर रहा था कि वे मेरे गुरु बनेंगे। उन्होंने मेरे मन की बात पढ़ ली। नहीं बेटा, मैं तुम्हारा गुरु नहीं हूँ। स्वामी विवेकानंद ने अपनी सुंदर भेदक आँखों से मेरी आँखों में देखते हुए कहा, तुम्हारे गुरु बाद में आएँगे, वे तुम्हें चांदी का एक गिलास देंगे। थोड़ी देर रुककर मुस्कराते हुए उन्होंने कहा, अभी तुम जितने आशीर्वादों को ग्रहण कर सकते हो, उससे कहीं अधिक आशीर्वाद वे तुम्हारी झोली में डालेंगे। थोड़े ही दिनों में मैं शिकागो से लौट आया और उसके बाद मुझे पुनः कभी महान विवेकानंद का दर्शन नहीं हुआ, परंतु उनके मुख से निकला एक एक शब्द मेरी मेरी अंतरतम चेतना पर अमिट रूप से अंकित हो गया। वर्षों पर वर्ष बीतते गए, कोई गुरु नहीं आया। 1925 में एक रात मैंने बहुत गहराई से प्रार्थना की कि भगवान मेरे गुरु को मेरे पास भेज दें। कुछ घंटों बाद कर्ण मधुर संगीत से मेरी नींद खुल गई। बांसुरियाँ एवं अन्य वाद्य लिए कुछ देवदूत मेरी दृष्टि के सामने प्रकट हुए। कुछ देर तक सारे वातावरण को स्वर्गीय संगीत से भरकर वे मेरे, वे धीरे धीरे अदृश्य हो गए। दूसरे ही दिन यहाँ लॉस एंजलिस में मैं पहली बार आपके एक व्याख्यान में आया और उसी समय मुझे पता चल गया कि मेरी प्रार्थना पूरी कर दी गई। Ramkrishna परमहंस माँ काली के भक्त थे। उनके लिए माँ काली ईश्वर थी, जगन माता थे। वे दक्षिणेश्वर में माँ काली के मंदिर में ऐसे ही बात करते थे जैसे किसी जीवंत व्यक्ति से बातचीत की जाती है। उनकी भक्ति इतनी गहरी हो गई कि एक दिन माँ काली ने उन्हें दर्शन दिया और फिर लगातार उन्हें दर्शन देती रही। Ramkrishna परमहंस की शिक्षा थी कि लज्जा, घृणा, भय तीनों थाकते नय, यानी साधक को लज्जा, घृणा और भय से दूर रहना चाहिए। ईश्वर का नाम लेने में उसे लज्जा नहीं आनी चाहिए, किसी भी जीव से घृणा नहीं करनी चाहिए और भयभीत नहीं रहना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा था, जतो मत ततो पथ, यानी आप चाहे शैव हो, शाक्त हो, किसी भी भक्ति पथ के अनुयायी हो, कर्मयोगी हो या अन्य धर्मों से आप बिलोंग करते हो, यदि आप विभिन्न रास्तों से जा रहे हैं साधना के पथ पर, तो आप वहीं पहुंचेंगे, ईश्वर के पास ही पहुंचेंगे। Ramkrishna परमहंस ने तंत्र की दीक्षा साध्वी ब्राह्मणी से ली थी और वेदांत की दीक्षा तोतापुरी महाराज से ली थी। Ramkrishna परमहंस एक कथा कहते थे कि तीन मित्र थे, घूमते हुए उनके सामने एक बहुत बड़ी दीवार आ गई। पहला मित्र किसी तरह उस दीवार पर चढ़ा और उसने कहा, आह कितना सुंदर दृश्य है, और दूसरी तरफ कूद गया। इधर दो मित्र बड़े हैरान, आखिर उसने क्या देखा कि कूद गया और आया नहीं। तो दूसरा मित्र किसी तरह चढ़ के गया, उसने भी हा हा कितना सुंदर दृश्य, कितने अच्छे लोग, और वो भी उस तरफ कूद गया। बाकी बचा अकेला तीसरा मित्र, वह भी उत्सुकतावश उस दीवार पर चढ़ा और उसने देखा कि उस तरफ बहुत ही सुंदर प्राकृतिक दृश्य है, वहाँ संतों का मेला लगा हुआ है, सभी संत अनंत आनंद में मग्न है, बहुत सुखद लग रहा है। लेकिन वह उस तरफ न कूद के वापस आया ताकि दुनिया के लोगों को बता सके कि ईश्वर के साम्राज्य में कितना सुख, कितना आनंद है, जहाँ दुख कुछ भी नहीं, सुख ही सुख है।